दोस्तो फाइनली ओपो ने अपना फाइंड टू फिली फोन को लंच कर दिया है इंडिया में तो दोस्तो आज हमें देखना है इस फोन के बाड़े में क्या ये वाकई 90,000 तक का ये फोन सही साबित होने वाला है या तो फिर फड़ाइज इसका ओबर है या तो फिर आखिर इस फोन को पर्चेस कप करना चाहिए कैसे करना चाहिए सबी कुछ आज की इस वीडियो में हम देखेंगी और इसकी सारी हम फोल खोल कर रख देने वाले ह इसलिए दोस्तों इस वीडियो को पूरे ध्यान पुर्वग देखें यदि आप इस फोन को खटने की सोच रहे हो तो आपका बहुत ज्यादा पैसा बस सकता है और आप अच्छे से समझ जाओगे इस फोन के बारे में सारी जनकारी दोस्तों सबसे पहले फिली फोन की हम है लेकिन फ्लीफ फोन में ज्यादा तो और कामें नहीं कर पाते हैं क्याम अगरा खूल पाते हैं नोटिपीकेस्ण पड़ पाते हैं और सबसे पहले तो दोस्तों देखिए फिलीप फोन तो मतलब अभी ज्यादा तो और कोई इसका मार्केट नहीं पकड़ा है हाँ अब निकाल दिया है तो सभी कंपनी वाले दीदे दीदे निकालेंगे तो अच्छा कासा मार्केट पकड़ लेगा और प्राइज काफी कम रहते हैं पराइज की साब से तो फीचर देखते हैं कि फीचर इसमें कैसा क्या कुछ लगाए गया है दूस्तों सबसे पहले हम डिस्प्ले से ही बढ़ेंगे और इस प्ले देखेंगे कि कैसा लगाए गया है दूस्तों इसके फोड़ाट में आपको 6.8 इंज का एक 6 वा सब्सक्राइट फिल होगा और धूपर गारा में भी अच्छे का से फिल आपको देगा यह और अच्छा लगा मुझे लेकिन दूस्तों यहां पर वनरे फोर्टी फोर हट्स रिफ्रेज से डेना चाहे था लेकिन दूस्तों इसने नहीं दिया है काफी जादा मोजली बात और फ़र जो इसका जो सेकेंडर डिश्पले है या तो फिर कहें बेक में जो डिश्पले है और आपको 326 इंच का एक वेले डिश्पले देखने को मिलेगा और दोस्तों इस प्लेट के साथ आता है और नोट शनी फिक बड़ाइटेस इसमें भी है तो यह भी कापियो तक अ और भी मतलब थोड़ा वुट कामे कर सकते हो और फिलिप फोन के मुकाबले फिर भी दोस्तों मना जाएगा तो कोई ज्यादा तो इसका इस्तमाल नहीं है हां से लुक के लिए अच्छा है और ज्यादा तो इसका इस्तमाल है ही नहीं दोस्तों फिलिप फोन में सबसे ज्या प्राइट फोन एक स्मार्पोन इस्तेमाल करते हैं के जैसाब कोई भी बैटरी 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 वेकप इसमें नहीं देने वाला है चोवाली स्वार का फार्ट चार्जर जो है बुक्ताजर यह भी मतलब और नुट फोन के मुकाबले काफी जाद थुरा सलू फिलो का आपको नुट में आएगी तो माना जाए तो बैटरी बैटरी थीक ठाकी आर मतलब जो हमारा फिलीप फोन है उसके ज्यादा इमेज के तो लगाया गई नहीं क्योंकि आप देखी सकते चोटा सा फोन है तो यहीं से बात है दूस्तों मान के चलो डिशेंट आप इस बैटरी बैटर आपको 50 प्राइब देखने को मिल जाएगा है तो तो केमरा क्वालीटी डिसें ठाक आपको रिजल्ट दे पाएगा और लु लाइट कंडिशन में भी ठीक ठाक रिजल्ट दे पाएगा तो प्राइज भी तो अबर लग रहा है भाई 90 रुपा लग रहा है तो मतलब आप एना समझें कि आइफोनोग्रा का जैरा टॉपर टॉकर देपाएगा हां तो तो ठीक है यार मतलब लेकर मिला का चला जाए तो केमरा क्वालीटी आपको थोड़ा अच्छा का सा नजर आ सकता है फोड़ाट में आपको 32 MP के सेलफी कमरा देखने को मिल जाएगा तो मिलने वाला नहीं क्योंकि फिलिफोन है यह हम उतना पैसा की सी होर्फोन में फुकते हैं तो काफी होतों कि अच्छा केमरा इससे मिल सकता है परन्तु इसका भी केमरा ठीक ठाक है देखे दोस्तों पोर्टेसर जानना हमरे लिए बेहर ही जरूरी है क्योंकि जादा तोर हम इसमें गेमिंग ही करेंगे और मजा आएगा गेमिंग में इसमें आपको मेडिया टेका डाइमन सीटी 9000 प्लस वाला पॉर्टेसर देखेने को मिलेगा जो की फोरेन पर बेस पोर्टेसर है और माना जाए तो यह पूर्टेसर ठीक है कि आप इसमें अच्छे का से गेमिं लगा काम चला लेते हैं टाइप सी से ही काम चलाना पड़ेगा और बैटरी भी कम है 44 मेच की बैटरी है तो बैटरी में ज्यादा तो पर नहीं देने वाला है जिससे कि दोस्तों हम चार्ज मठू सेंगे या उसमें जुगार लगाएंगे क्या करेंगे हमको देखना है दोस्तों जैसे कि हम फिलीप फोन देखते हैं तो जब भी हम उसको फिलीप करते हैं तो इसमें काफी ज़्यादा गेप हमको नजर आती है लेकिन दोस्तों इसमें इसको काफी ज़्यादा कम कर दिया गया है ना मातरा इसमें गेप को रखा गया है और दोस्तों जैसे कि हम बार-बार फिलिप करते हैं खोलते हैं तो बीच में से इसका डिपले है और दूस्तुर बीच में से इस फॉन के साथ ऐसा देखा है ऐसा प्रूलम आई जब इस्तमाल किया गया सेमसंगा फिलिफ फोन था तो उसमें इसा प्रोल्म आ चुकि थी बीच में से डिस्प्लेट जो है उसका मुष्प्स अप्सक्राइब टूट चुका था या नहीं टूटा भी था फिर भी दोस्तों मुलब ज्वाइन था प्रण तूसमें निसान पर चुका था जिसक डिस्प इसको दिन में करते हैं तो फिर भी दोस्तों ज रखार तक शव्फ सकता है यह सब्सक्राइब यत्शाम printing करrá कई घ्रधेव akan 스alanे या चलेगा युद्ध करें चाहिए दूस्तों मुझे इस और भी चीज नहीं लगी ए सिर्फ आपको एक ही बेर में देखने को मिलेगा आठ 206 वाले वेरियंट और देखे दोस्तों आप यकिन नहीं मानोगे आठ 206 वेरियंट से इसको एक और वेरियंट ज़रूर ही लॉंच करना चाहिए यदि 90 रुपया लग रहा है तो कम से कम भाई बारो 512 GB यदि देता और रेम 12 GB देता तो मजा आता भाई क्योंकि हम यदि कुछी फोन को खड़ते हैं तो कम से कम भाई तीन चार साल तो चलाने की कुछिज करते हैं और दोस्तों जब उस समय हम देखेंगे कि यह 256 GB यह पता ही नहीं चलेगा कि कहा गया आज कल तो 128 GB ही पता नहीं चल पा रहा है कि भाई वो गया कहा है इस् तो बढ़ाना ही चाहिए था देखिए दूस्तों इस फोन को अभी आपको पर्चेस बिल्कूल ही नहीं करना चाहिए कम से कम 6-7 महिना वेट किजिए जब लोग इस्तेमाल करेंगे और इसका वाकई में उन लोग का जो प्रोलम होगा और फेस करेंगे तो जरूर ही आप इस अधुर है और चार साल का और भी अपडेट देने का वादा करता है 5 साल का सिकृटी अपडेट भी देने का वादा कर रहे है तो मुझे बहुत यच्छा लगा भाई यह हम एक-दूस साल बात से भी इस फोन को पषस करते हैं फिर भी समझें दोस्तों इन न्युवी लूं म मतलब समझे कि लाटेस्ट ही हम खड़ दे हुए तो इससे मतलब नहीं बनता है कि इसके मेना पास से पुरान फोन हो जाएगा तो ऐसा कोई बात नहीं है भाई 4 साल का अपडेट डिरा मेजर अपडेट तो भाई मुझे बहुत अच्छा लगा और इसको कम से कम आप 7-8 मेना वेट कीजिए यदि आप इसको पॉच्छेस करने की सोच रहो तो भी पॉच्छेस कीजिए आप अपना पैसा बचा करा सकते हो और देखे दोस्तु इसमें प्रोलम आएगी क्योंकि निवली लंच हुआ है उपका और अच्छे से कुस्टमाई नहीं किया गया हुआ आप य जनेरेशन आगे बढ़ चुका है चार पांच में चार लंच कर दिया है तो मुझे अच्छा लगा एक देखते हुए ऐसे जब एक दो और लंच कर देगा तो काफी ज्यादा अच्छा राएगा उससे में और भी ज्यादा प्रोलम जो हो फीच कर दी जाएगी और मार्केट ऐसा नहीं है कि कैसा भी फोन को लंच कर देंगे फिर भी दोस्तों आप देखिए आपका क्या राय है इस फोन के बारे में ज्यादा कुछ इसमें काम अपकर नहीं पाओगे 90,000 रुपया लगा रहे हो पैसा भी काफी ज्यादा लग रहा कुछ और पैसा लगा कर आप फोल्ड फोन को ही ले सकते हो यह इतना पैसा लगा रहे हो इतना पैसा है यह आपके पास तो